Welcome back to new video. मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं Engineer Panda. आपको थंबनेल देख के पता चल गया रहेगा कि वीडियो किस बारे में है। सबसे पहले तो thank you, thumbnail देख के आपने इस वीडियो को क्लिक किया, because ये पॉलिसी को आके हुए 1.5 महीना हो चुका है। तो ये वीडियो मैं लेट क्यों बना रहा हूँ, because उसका रीज़न है कि हम लोग ने लोगों को पूछा था उसके बारे में कि आपको एजुकेशन पॉलिसी के बारे में पता है या नहीं पता है। तो हम लोग को जो रिएक्शन मिला उनके तरफ से, तो पहले वो रिएक्शन देखते हैं और उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए चलिए रिएक्शन देखते हैं।
New education policy जो गवर्नमेंट ने लॉन्च की है उसके बारे में आपको क्या पता है?
कुछ पता नहीं है, अभी हम लोग को कुछ मालूम नहीं है कि क्या पॉलिसी है क्या नहीं।
पता है पर डिटेल में कुछ ज़्यादा पता नहीं है, सिर्फ सुना है मैंने।
ओके.
म्हणजे थोडीफार माहिती, म्हणजे मी ज्या फील्डमध्ये आहे त्याच्याशी रिलेटेड मला समजलं आहे की मी आता माझा MSc complete झाला आहे, MSc in nursing, तर मी आता PhDसाठी ट्राय करतो आहे. तर मला असं समजलं आहे की आता MPhil आम्हाला द्यावं लागणार नाही, we can go directly for PhD.
आत्ता जर खरं सांगायचं म्हटलं तर मी कन्फ्यूज आहे, कारण त्यांची पॉलिसी एक्झॅक्ट काय कळतच नाही.
100% मला एवढी आयडिया नाही आहे. जेवढं मला माहिती आहे, जेवढं मी ब्लॉग्सवरती वाचले आहेत, त्यानुसार 5+3+3+4 एवढं मला माहिती आहे.
जे 5+3+3+4 लॉन्च केलेलं आहे त्याबद्दल तुम्हाला काय माहिती आहे?
नाही, परफेक्ट आयडिया नाही आहे, मी फक्त वाचलं आहे.
ओके. जो 5+3+3+4 है उसके बारे में आपको कुछ पता है?
नहीं, उसके बारे में नहीं।
5+3+3+4 जो है उसके बारे में आपको कुछ पता है? क्या पता है?
अभी तक तो कुछ भी बताया नहीं।
ओके.
बहुत लोगों को पता है, बहुत लोगों को नहीं पता है, उनका मिक्स रिएक्शन हम लोग को मिला। इसलिए मेरा फ़र्ज़ पड़ता है कि मैं ये वीडियो डिटेल में आपको बता दूं या फिर आप तक पहुंचा दूं कि what is new education policy. तो आइए वीडियो को चालू करते हैं। 1968 में इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट में सबसे पहली पॉलिसी एजुकेशन की आई थी। उसके बाद राजीव गांधी गवर्नमेंट में 1986 में आई, जो कि उसको मॉडिफाई किया 1992 में PV Narasimha Rao की गवर्नमेंट में। हालांकि वो मॉडिफिकेशन इतना ज़्यादा नहीं था, तो इसलिए वो नया शिक्षा नीति हम लोग उसको नहीं बोल सकते। 1986 के बाद इमीडिएटली डायरेक्ट 2020 में मोदी जी की गवर्नमेंट में एक नई मतलब new education policy उन्होंने इंट्रोड्यूस की है। हालांकि उसको इम्प्लीमेंट करते करते 2022 या 23 हो सकता है, because जल्दी भी हो सकता था, because corona के वजह से थोड़ा लेट हो सकता है। तो आइए जानते हैं व्हाट जो स्ट्रक्चर है उसका, जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जो पहले हम लोग का था 10+2, नाउ अभी हो गया है वो डिवाइड करके 5+3+3+4। अभी वो स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है, वो स्ट्रक्चर डिवाइड किया है 5+3+3+4। पहले जो 5 साल है उसमें क्या क्या कवर होता है, तो उसमें कवर हो रहा है हमारी nursery, junior KG, senior KG, first standard and second standard. Okay, उसमें एग्ज़ाम्स नहीं रहेंगे ऐसा गवर्नमेंट ने अभी तक बोला है। हालांकि ये कंफर्म नहीं है, बट ऐसा ही माना जाता है कि ये प्ले बेस और एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग रहेगी। उसके आगे के 3 साल रहेंगे थर्ड स्टैंडर्ड से लेके फिफ्थ स्टैंडर्ड तक, उसके आगे के 3 साल रहेंगे सिक्स स्टैंडर्ड से लेके एट्थ स्टैंडर्ड तक, और उसके लास्ट के जो 4 साल रहेंगे वो रहेंगे नाइन्थ स्टैंडर्ड से लेके 12th standard तक। अगले जो 3 साल है मतलब third standard, fourth standard and fifth standard, उसमें बेसिक सब्जेक्ट सिखाए जाएंगे, जैसे कि मैथ्स हो गया, लोकल लैंग्वेज हो गया, मराठी, हिंदी, इंग्लिश, या फिर हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, तो बेसिक सब्जेक्ट सिखाए जाएंगे, उसमें एग्ज़ाम्स रहेंगे। हालांकि बहुत सारे यूट्यूबर ने बताया है कि फिफ्थ स्टैंडर्ड एग्ज़ाम नहीं रहेंगे, तो ऐसे ऐसे बताया, मतलब ऐसा नहीं है, एग्ज़ाम्स रहेंगे। आगे के जो 3 साल है, 6 standard, 7 standard and 8 standard. मैं स्टैंडर्ड की बात कर रहा हूँ, ईयर की नहीं बात कर रहा हूँ, बच्चों के ईयर की नहीं बात कर रहा हूँ मैं। तो 6 standard, 7 standard and 8 standard में उनका क्या रहेगा, तो एक वोकेबलरी सब्जेक्ट उनको ऐड किया जाएगा। वोकेबलरी सब्जेक्ट में बहुत सारा, जैसे हम लोग खाने का बुफे रहता है वैसे वोकेबलरी सब्जेक्ट का बुफे रहेगा। उसमें ऐसे बहुत सारे वोकेबलरी सब्जेक्ट मल्टीपल चॉइस रहेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी जिसको फोटोग्राफी की इच्छा है तो वो फोटोग्राफी सीख सकता है, जिसको पेंटिंग अच्छा लगता है वो पेंटिंग कर सकता है, अगर उसको ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में अगर मशीन में कोई इंटरेस्ट है वो मशीन का पार्ट सीख सकता है गैरेज में जाके। अगर सपोज किसको फैशन रिलेटेड जाना है तो फैशन रिलेटेड सीख सकता है। उससे क्या पता चलेगा कि 6, 7, 8 स्टैंडर्ड में ही बच्चों को किस में इंटरेस्ट है। हालांकि बच्चों का तभी आईक्यू इतना रहता है कि उनको पता रहता है कि उनको क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद है, मतलब वो किस चीज़ में खुश रह सकते हैं। तो वो 6, 7 स्टैंडर्ड में उनको इंट्रोड्यूस किया हुआ है ताकि उनके पेरेंट्स को पता चले कि उनके बच्चों का भविष्य किस में है, तो वो उसके हिसाब से तैयारी कर सकते हैं। 6, 7 एंड 8 स्टैंडर्ड में 360 रिपोर्ट कार्ड रहेगा। वो उसमें क्या क्या इंक्लूड रहेगा कि आपको तुम्हारे टीचर्स, जो बच्चों को टीचर भी मार्क्स देंगे, उसके क्लासमेट भी मार्क्स देंगे, और ख़ुद जो बच्चा रहेगा वो खुद को इवेल्युएट करेगा ताकि उसका एक साल का जो प्रोग्रेस था वो कैसा है, उसके बेसिस पे वो खुद को ही मार्क देना चालू कर देगा। ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आगे जाके अगर सपोज अभी फॉर एग्जांपल देता हूँ मैं एक यूट्यूब वीडियो बना रहा हूँ और मुझे पता है कि ये वीडियो में ये ये गलतियाँ हैं ताकि उसको व्यूज़ नहीं मिले, तो मैं जाता हूँ और वीडियो देखता हूँ ठीक से कि मेरी क्या गलती हुई है, तो वो गलती मैं आगे ना दोहराऊँ, उसके ऊपर फोकस करता हूँ। तो वो हम लोग अभी कर रहे हैं जो सेल्फ इवेल्युएशन रहता है। तो बच्चों को 6 स्टैंडर्ड से सिखाया जाएगा कि सेल्फ इवेल्युएशन कैसे करते हैं, ताकि उनको फ्यूचर में अगर वो किसी चीज़ में फ़ेल हो जाते हैं तो वो खुद को इवेल्युएट करे और अपनी गलतियाँ सुधार के आगे अपने कार्य में सफल हो जाए। लास्ट के जो 4 साल है उसमें इंक्लूड किया हुआ है 9 standard, 10 standard, 11 standard and 12 standard. अभी बोर्ड हटा दिए गए हैं। बोर्ड हटाने के बाद अभी एग्ज़ाम्स बोर्ड के हिसाब से नहीं रहेंगे, मतलब साल का जो एक एग्ज़ाम रहता था बोर्ड का वो नहीं रहेगा। तो वो कैसे डिवाइड किया उन्होंने, 9 स्टैंडर्ड से ही सेमेस्टर पैटर्न उन्होंने अप्लाई किया है। 9 स्टैंडर्ड से ही सेमेस्टर पैटर्न अप्लाई होगा। उसके वजह से क्या होगा, जब भी सेमेस्टर चालू हो जाएगा तभी से ही बच्चा पढ़ाई करना चालू हो जाएगा। पहले में क्या होता था कि जब भी एग्जाम्स आ रही है तभी 1-2 महीना पढ़ाई कर लो, मार्क्स मिले नहीं मिले, पासिंग मार्क्स मिल जाए, तो ऐसे होता था। अभी क्या होगा, सेमेस्टर मतलब 6-6 महीने के बाद एग्जाम होगा, तो बच्चा ऑटोमेटिकली पढ़ाई करेगा और अच्छा स्कोर करेगा।
10th standard के बाद सबसे मेन पार्ट जो आता है 11th standard and 12th standard. पहले के हिसाब से 3 स्ट्रीम में डिवाइड होता था, साइंस, कॉमर्स एंड आर्ट्स। तो साइंस का स्टूडेंट ना आर्ट्स के सब्जेक्ट सीख सकता था ना कॉमर्स के सब्जेक्ट सीख सकता था। अभी कैसा हुआ है, अगर सपोज़ मैं साइंस ले रहा हूँ और मुझे पता है कि मुझे आगे जाके बिजनेसमैन बनना है, बट मुझे साइंस में कॉमर्स रिलेटेड सब्जेक्ट है जो कि मेरे बिजनेस में काम आ सकते हैं, जैसे कि फाइनेंस या अकाउंटिंग का सब्जेक्ट हो जो कि मुझे आगे जाके मेरे बिजनेस में काम आएगा, तो वो मैं तभी वो सीख सकता हूँ। मुझे मेरा एम पता है, अभी 11th standard में बच्चों को एम पता रहता है कि उनको आगे क्या करना है, तो ऐसे सब मर्ज किया हुआ है, तो कोई भी कौन सा भी सब स्ट्रीम का सब्जेक्ट सीख सकता है। तो बच्चों का 12th होने के बाद उसके बाद आता है डिग्री, जो कि 3 साल की रहती है, उसको हम लोग ग्रेजुएशन भी बोलते हैं। एक तो 3 साल का रहता है या फिर 4 साल का रहता है। अगर डिग्री आप कर रहे हो तो मेडिकल डिग्री हो या फिर टेक्निकल डिग्री हो, तो उसमें है मल्टीपल एग्जिट एंड एंट्री का ऑप्शन। अभी हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज कि एक बंदा है, उसने 3 साल का डिग्री का कोर्स लिया हुआ है। फर्स्ट ईयर के बाद उसको पता चला कि उसका फाइनेंशियल कैपेसिटी नहीं है, वो आगे नहीं पढ़ सकता, तो वहीं पे वो क्विट कर सकता है। उसके बाद उसको दिया जाएगा सर्टिफिकेट। अगर सेकेंड ईयर के बाद अगर वो क्विट करता है तो उसको दिया जाएगा डिप्लोमा सर्टिफिकेट, और अगर तीनों साल वो कंप्लीट करता है तो उसको दिया जाएगा डिग्री का सर्टिफिकेट। वैसे ही अगर 4 साल का डिग्री रहेगा तो पहले साल अगर फर्स्ट ईयर में अगर वो क्विट करेगा तो उसको दिया जाएगा नॉर्मल सर्टिफिकेट। सेकेंड या थर्ड ईयर में अगर वो क्विट करता है तो उसको दिया जाएगा डिप्लोमा का सर्टिफिकेट। और 4 साल के बाद, मतलब अगर इंजीनियरिंग 4 साल के बाद कंप्लीट करता है तो उसको ऑफिशियली कंप्लीटली जो डिग्री का सर्टिफिकेट है वो दिया जाएगा। उसमें मल्टीपल एग्जिट एंड एंट्री अभी वो क्या है, फॉर एग्जांपल 2 साल के बाद मेरा फाइनेंशियल कुछ प्रॉब्लम हुआ और मैंने इंजीनियरिंग छोड़ दी तो मुझे प्रॉपर डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिलेगा, उसके बेसिस थ्रू मैं जॉब कर सकता हूँ। मैंने माना कि 5 साल जॉब किया, तो 5 साल के बाद जॉब के बाद मुझे अगर डिग्री कंप्लीट चालू करनी है तो मैं वो एडमिशन लूँगा सीधा थर्ड ईयर में, ना कि फर्स्ट ईयर में। तो ये फ़ायदा होने वाला है मल्टीपल एग्जिट एंड एंट्री का। जैसे अगर सपोज़ 5 साल के जॉब के बाद वो इमीडिएटली थर्ड ईयर में आ गया, तो थर्ड ईयर के बाद अगर उसको लगा कि नहीं मुझे अभी वापस जॉब करना है, तो वापस थर्ड ईयर का डिप्लोमा का सर्टिफिकेट लेके वो जॉब कर सकता है। और वापस जब भी वो आएगा, अगर उसको डिग्री चाहिए तो वो वापस आएगा तभी थर्ड ईयर उसने कंप्लीट कर दिया है तो वो एडमिशन लेगा सीधा फोर्थ ईयर में। तो ये मल्टीपल एग्जिट एंड एंट्री का फ़ायदा होने वाला है सबको। तो अभी हम लोग जानते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के बारे में। पहले कैसे होता था, BA, BCom, BSc करने के बाद मुझे अगर पोस्ट ग्रेजुएशन करना है तो मुझे 2 साल पढ़ाई करनी पड़ती थी। जैसे कि वो हो गया MCom, MA और MSc की डिग्री। तो उसके लिए हम लोग को लगते थे 5 साल, अगर 3 साल की डिग्री की है। अगर कोई टेक्निकल पर्सन है उसको पोस्ट ग्रेजुएशन करना है तो उसको 6 साल लगते थे। कैसे? पहले 4 साल डिग्री करो और उसके बाद उसकी MTech की डिग्री रहेगी वो 2 साल की रहती थी। तो अभी गवर्नमेंट ने ऐसा किया है कि 4 साल के बाद उसको खाली 1 साल की डिग्री करनी पड़ेगी, उसके 1 साल में ही उसको एमटेक की डिग्री दी जाएंगी, ताकि मतलब दोनों को, मतलब जो 3 साल की डिग्री कर रहे हैं उनको भी 5 साल लगेंगे और जो 4 साल की डिग्री कर रहे हैं उनको भी एमटेक या फिर एमकॉम की डिग्री है, एमए की डिग्री है, तो उनको वो डिग्री मिलने में 5 साल लगेंगे। तो वो एक बहुत बड़ा फ़ायदा है टेक्निकल पर्सन के लिए, जो कि जो आने वाले इंजीनियर्स हैं तो उनके लिए ये बहुत एक गुड न्यूज़ है, उनका 1 साल बचने वाला है। तो अभी ये एजुकेशन पॉलिसी के लास्ट पार्ट में हम लोग जानते हैं कि एमफिल जो 2 साल का वो कैंसिल किया है, खाली 4 साल का जो पीएचडी डिग्री है वही रखा है। तो ये है new education policy, नर्सरी से लेके पीएचडी तक क्या क्या चेंजेस है, क्या क्या चेंजेस नहीं होने वाले हैं। तो अभी हम लोग जानते हैं उसके पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट के बारे में। सबसे पहला पॉइंट, जीडीपी का 3% पहले यूज़ होता था हमारे एजुकेशन के लिए, अभी वो 6% होने वाला है। उसके वजह से जो हमारे सरकारी स्कूल थे उनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा होने वाला है, जैसे कि प्राइवेट का था वैसे अभी हमारे सरकारी स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। सेकंड जो अच्छा पॉइंट है वो प्राइवेट स्कूलों का कैटेगराइज किया जाएगा कि ये कैटेगरी का स्कूल इतना ही फ़ी ले सकता है, ये कैटेगरी का स्कूल इतना ही फ़ी ले सकता है, तो गवर्नमेंट उसको इम्प्लीमेंट करेगी कि कितना फीस पेरेंट्स से वो ले ले, तो वो एक अच्छा पॉइंट है। थर्ड जो पॉइंट है वो वोकेशनल सब्जेक्ट का, वो मैं एक वीडियो के एकदम एंड में बताने वाला हूँ, लाइव एग्जांपल देके, तो वीडियो के एंड तक बने रहना। फोर्थ जो पॉइंट है हमारा है वो है रिजल्ट, जो कि 360 रिपोर्ट कार्ड है। बच्चों खुद को मार्क्स देंगे, उसके जो क्लासमेट है वो भी मार्क्स देंगे। उससे उसके क्या होने वाला है कि बंदा एक दूसरे से झगड़ा नहीं करेगा और एक दूसरे के साथ रिस्पेक्ट के साथ रहेगा, ताकि उसको पता है कि वो मुझे मार्क्स देने वाला है, तो उसके साथ वो अच्छा बिहेव करता रहेगा हमेशा। टीचर्स भी उसको मार्क्स देंगे और उसका बिहेवियर रहेगा, उसके बेसिस पे भी उसको मार्क्स मिलने वाले हैं। सबसे पहले नेगेटिव पॉइंट मुझे लगता है जो है लैंग्वेज का। सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐसा बोला है कि 5th standard तक या अगर हो सके तो 8th standard तक उनके लोकल लैंग्वेज में ही या फिर मदर टंग में ही सिखाया करो बच्चों को। हालांकि मुझे लगता नहीं कि जो प्राइवेट स्कूल का जो कमेटी रहेगा वो उससे एग्री करे, तो वो ऐसा कंपल्शन नहीं है, तो वो स्कूल टू स्कूल डिपेंड है कि वो कौन से लैंग्वेज में पढ़ाना चाहती है। इम्प्लीमेंटेशन अगर हम लोग बोल सकते हैं अगर 2022 या 2023 तक अगर होता है तो बहुत ही अच्छा है। उसके ऊपर अगर साल मतलब 4 साल या 5 साल अगर लगे ये इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए, तो मुझे लगता है ये एजुकेशन पॉलिसी थोड़ा लेट हो जाएगा इंडिया को इम्प्लीमेंट करते करते। 2 या 3 साल में ये पूरा का पूरा जिला स्तरीय मतलब ग्राम पंचायत तक लेके पूरा का पूरा एजुकेशन सिस्टम में इम्प्लीमेंट होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि आपने वोकेशनल सब्जेक्ट का मैंने बोला था 6, 7 एंड 8 स्टैंडर्ड में उसका इम्प्लीमेंटेशन होगा तो वो कैसा फ़ायदा होने वाला है, आइए जानते हैं। ऐसे ही मेरे एक दोस्त से मिलते हैं, सिद्धेश गावड़े जिसका नाम है। उसको पहले बहुत सारी पेंटिंग्स करना पसंद थी, स्केच करना पसंद था, बट आप चलिए उससे ही बात करते हैं। तो ये है मेरा दोस्त सिद्धेश गावड़े, जिसके बारे में बताना चाहता था। इसने और मैंने इंजीनियरिंग साथ में की थी, बट मैं अभी फ़िलहाल 9 to 5 job कर रहा हूँ और ये बंदा अभी बन गया है बहुत बड़ा टैटू आर्टिस्ट। तो सबसे पहले टैटू इसने जो बनाया था वो मेरे हाथ में बताया था, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, और अभी जो उसका टैटू है वो ये स्क्रीन पे दिख रहा है, आप देखना उसका कंपेरिजन, वो बहुत बड़ा टैटू आर्टिस्ट है। तो सिद्धेश, मैं ये उसको यही पूछने वाला था कि टेक्निकल से टैटू आर्टिस्ट बनने का तुम्हारा जो सफ़र था वो शॉर्ट में हमारे सब्सक्राइबर को बता देना कि क्या वो जो था वो आपने स्विच किया।
Okay, first of all hello to all आपके जो भी सब्सक्राइबर हैं उनके लिए। तो मैंने टेक्निकल इंजीनियरिंग अपना जैसे कंप्लीट हुआ तो टेक्निकल मैंने देखा जॉब एक दो जगह पे मैंने किया था जॉब, बट मेरा नहीं हुआ उसमें। तो मैंने सोचा कि क्रिएटिव में कर लूँ कुछ, फ़ोटोशॉप में कर लूँ जॉब, उसमें कर लूँ। तो फ़ोटोशॉप में था मैं 1.5 साल उधर जॉब किया, सब किया, और बाद में मैंने फिर से टैटू का एक एडवर्टाइज़ देखा था, बट वो उसमें जो मैंने टैटूज़ के लेवल जो भी देखे थे तो वो जो लेवल था वो अलग ही लेवल था और उसने मेरा माइंड पूरा डाइवर्ट कर दिया।
Okay okay,
तो मैंने सोचा कि फिर से टैटू का चालू कर देते, बट एक चीज़ मुझे डरने का मतलब एक फियर था मुझ में कि अभी मैंने स्विच कर रहा हूँ, मैं अभी टैटू के लिए मैं कर रहा हूँ स्विच, ठीक है सब ओके है, बट आगे जाने के बाद अगर मैंने मुझे फिर से स्विच करना पड़ा, कुछ करना पड़ा, तो फिर मैं डिप्रेशन में जाऊँगा, क्योंकि मैंने पहले से ही 2-3 जॉब मैंने छोड़ दिए थे।
yeah fear, yes right, yes
और ये पूरा मतलब टेक्निकल से टैटू मेरा पहले से ही बैकग्राउंड था, आप तुझे तो पता ही है, स्केचिंग वगैरह मैं स्कूल से ही करते आ रहा हूँ।
yes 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 yes, ये बहुत अच्छे स्केचिंग करता था।
हाँ, तो फिर मैंने सोचा, मैंने फाइनल किया कि मुझे टैटू आर्टिस्ट बनना है। तो मैंने एलियंस टैटू स्कूल करके है, वेल रिकग्नाइज्ड है इंडिया में और बहुत फेमस है इंडिया में, टॉप 2 में एलियंस आता है। तो वहाँ पे मैंने सीखा, टैटू सीखा, सब किया, और अभी एलियंस ने ही मुझे जॉब दिया है और मैं एलियंस में ही काम कर रहा हूँ as a professional tattoo artist.
Okay, so ये थी इसकी सक्सेस स्टोरी। अगर आप चाहते हो कि डिटेल में ये बंदे की सक्सेस स्टोरी मैं आपको बताऊं तो ज़रूर कमेंट करना, मैं इसका स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूं। तो हम लोग का पॉइंट ऑफ व्यू यही था कि जो उसको थोड़ा लेट पता चला कि उसका जो स्किल है, जो कि वो स्केचिंग अच्छा करता है, वो टैटू आर्टिस्ट बन सकता है, तो वो अभी के बच्चों को 6th standard से ही पता चल जाएगा कि उनका जो इंटरेस्ट किस में है, तो उनको वो मतलब उसमें वो सक्सेस हो सकते हैं। अगर उनका स्किल है या फिर उनका पैशन अगर वो फॉलो करते हैं तो वो ज़रूर सिद्धेश गावड़े के जैसे सक्सेसफुल बनेंगे। और बस आज के लिए बस इतना ही रखते हैं।
Definitely.
If you enjoy the video, share this video and like. इसके जो भी लिंक्स रहेंगे, अगर आपको टैटू अगर इससे बनवाना है तो link in the description below, आप जाके चेक करना। उसका कॉन्टैक्ट नंबर मैं भी डालूंगा, उसका इंस्टाग्राम प्रोफाइल भी है, आप ज़रूर उसको फॉलो करना। बहुत ही क्रिएटिव माइंड है और मेरा खास दोस्त है एकदम।
तो ठीक है, वीडियो को यही एंड करते हैं और मिलते हैं ऐसी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। तब तक टाटा बाय बाय, एंजॉय करते रहना, खुश रहना और देखते रहना engineer Panda.
Engineering Panda.